दोस्तों अदानी ग्रूप की बात करें यहाँ पे कुछ बड़ी ब्रेकिंग निकल क्या रही है जिनको एक एकर करके डिसकस करेंगे आपको पता है होगा कि से भी इसकी मामले की जांच कर रही है सुप्रीम कोट ने यहाँ पे एक कमिटी घडित की जिन्होंने अपनी रिपो कोशिस करेंगे यहाँ पे एक नया और एरपोर्ट लेने की भी समावना बंद्री है इसके अलावा अपने कर्च को रिफाइनस करने की कोशिस अदानी ग्रूप कर रही है तो इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आइक ओन दबा दीजिए ताकि जब भी नयावरियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरू कीजिए चलो फ्रेंड्स वीडियो इस्टार्ट करते ह ओनलाइन कमाई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज अधानी ग्रूप के 10 मेसेज 6 शेरों में गिरावट दिख रही है सिर्फ 4 स्टॉक के इसमें तेजी देखने को मिल रही है इसके पीछे वज़े बाजार में भी गिरावट उपर के लेबल से बाजर काफी ज़द के आसपास श्टॉक इस समय टेड कर रहा है यानी एक तरह से देख से देख से था फ्लेट ट्रेडिंग चल रही है कल की क्लोईंग 960 के आसपास थी अधानी ट्रांस्मिशन की बात करती श्टॉक में 0.56% की तेजी लगबग 10% की तेजी है 811 के आसपास स्टॉक इस समय टे तो इसके अंदर 0.18% की गिरावट है 734 पर स्टॉक ट्रेड हो रहा है इस समय मामूली सी गिरावट दिखी है अधानी पावर की अगर हम बात करें तो यहां फिर 0.36% की गिरावट है 262 के आसपास स्टॉक इस समय आपको ट्रेड करता हो दिखा देगा अधानी विलमा लिम गिरावट है 440 के आसपास समय ट्रेड कर रहा है स्टॉक और अगर हम बात करें SEC सिमेंट की तो यहां पर भी 0.55% की गिरावट है 1835 के आसपास स्टॉक आपको ट्रेड करता हो दिखा देगा NDTV की बात करें तो यहां पे सबसे थोड़ी ज्यादा गिरावट है 1.27% की गिरा और इसके लिए International Bank कों से बात्चीत शुरू कर दी है तो अधानी गृूप पांच International Bank कों से बात्चीत कर रहे हैं जिसमें आप देगे तो बारकेले, Deuce Bank, Standard Charter Bank यह सारी बैंक ऐसे करें कि मिला कि पांच बैंक के दिन के साथ में बैठे के शुरू करने वाला है और अपने जो जो पूराना करज़ा उसको refinance करने की कोसिस करेंगे। जो Economic Times की जो रिपोर्ट निकल करें उसके इसाब से Standard Charter Bank, Barclays और Deuce Bank सहित अधानी के मौझूदा उधार दातों में से जाला तर refinance के दौर में बांग लेगें। सम्मू ने इस लौन को Syndicate करने के लिए उधार दाताओ के संग का विस्तार करने के लिए दो ताइवानी बैंको और एक मिलिया से जो मलिशिया की बैंक है उनके साथ में चरशा सूप कर दिये हैं और जिसके लिए बुकतान के अवधी को तीन साल तक की बढ़ाने की भी साथ में मीटिंग चल रही है ग्रूप जुलाई के मद्दे में कंसरोटियम के साथ लौन एग्रिमेंट करने का लक्षे रखा रहा है और जो अभी फिलाल एटी के मेल का कोई जवाब दिया नहीं गया है अदानी समू के मौझदा करजादा लौन की सर्तों को फिर से दूसरी तरफ अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेट 8500 को इसका फंड जूटाने की यहां पे शेरदारकों की उनको मंजूरी मिल चुकी है और जल्द ही कंपणी फंडेज करने जा रही है तो यहां पे देख सकतो कि इसके लिए जो 98.64% के शेरदारकों के फेवर ने बोट दि जी और यहां पे देख सकतो कि यह प्रस्ताव पास हो चुका है शेर होल्डर की यहां पे रजामंदी मिल चुकी है दूसरी तरफ अदानी ग्रूप यहां पे ओनलाइन ट्रेंड बुकिंग प्लेटफॉर्म पे भी अपनी इंट्रीग कर चुके है शुरू और आप देख सक अदेगा तो क्या करना चाहिए इस समय इन्वेस्टर को टिप्स टू टेट के अभीजित के हिसाब से अदानी इंटरफेजिस का जो स्ट्रॉंग रिजिस्ट्रेंस है वो 2538 का है और आप देख सकते हो कि इसके नीचे अगर आप जागा तो इसका जो सपोर्ट है वो 2386 का है सपोर्ट टूटा तो टार्गेट आपको 1983 का देखने को बिनेगा या इन्वेटम में स्टॉक में और गिराओट भी हो सकती है दूसरी तरफ वीपी इनक्रेट के गौरो बिसा का कहना है कि इस समय आप स्टॉक को होल्ड करके रख सकते है और इसमें खरीदारी अच्छी द इस स्टॉक आप इस समय इन्वेस्टमेंट कर सकते है इसका जो स्टॉंग सपोर्ट है वो 2200 का है और इस लेवल को या पर क्रॉस करने के बाद आपको देख सकते हो कि 2600 और 2700 के आगे के टार्गेट देखना को मिल सकते है तो 2200 के आसपास इसमें आपको स्टॉप लोस चैलेंजेस जिसकी वजह से उन्हें फैसला किया वाकी गवर्मेंट ने की इसको किसी प्राइवेट प्लेयर को स्वापा जाए तो अब देख सकते हो कि आदानी और टाटा ग्रूप इसमें दोनों इंट्रेस्ट ले रहे एरपोर्ट को लेने के लिए तो यहाँ पे देख स अब देखना होगा कि कंदूर एरपोर्ट किसको मिलदा क्या आदानी ग्रूप इसको ले लेगा या फिर टाटा ग्रूप यह तो आने वाला समय भी बताएगा लेकिन अदानी ग्रूप इस एरपोर्ट के बीजनस में अपनी पकड़ और मजबूत करना चाहते है और सुप्रीम कोर्ट में सब्बिट भी कर लिए अब यहाँ पे कुछ बड़े सवाल निकल कर आए तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस रिपोर्ट के बाद आगे कि क्या समभावना बन रही है तो छे सदुशों की पैनल लकरी 173 पेज की एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में काम किया है लेकिन यहाँ पे कुछ सवाल छोड़े गए जैसे कि कुछ जाच है कुछ ऐसी कंपनियों की जाच है उसको सेवी को सौपा गया कि सेवी इसकी जाच करेगी यह ट्रांजेक्शन हुए क्या गलत तरीके से हुए या तो एक तरह से अब जो बॉल है वो सेवी के प तेरा ऐसी सस्पेक्टेट जो ओवरसीज इंडेटिस की जो यहाँ पे आप देखे तो जो डील हुई है जो ट्रांजेक्शन हो जिसके उपर उनको कुछ डाउट है जो मौरिसस से संबंदीद है अब यहाँ पे देख सकते हो कि यह जो नाम निकलका है तेरा ओवरसीज इसम में यह जो लीष्ट हमारे सामने है तो जो पहली कंपनी है एले रवा इंडिया ओपर्चुनिटीट फंड यह मौरिसस की कंपनी है राजंदर भट देख सकते हो कि इसके बहुंदर बता रहे है और यह यूके में आप देखो लीष्ट है इसके लावा देखे तो वैस्पेर का रामना मूर्ती जो सिंगापूर है उनकी नेशनलिटी इसके लावा देखे तो इमर्जिंग इंडिया फोकस फंड मौरिसस बेस यह भी कंपनी दिखाई जा रहे है और देख सकते क्योंकि ट्राइड ट्रस्ट कंपनी लिमिटेड जीमी एंसेट इसका नाम है और यह मौर मौरिसस बेस है इसके लावा क्रेश्टा फंड लिमिटेड मौरिसस बेस कंपनी है मार्क डेंगल इसके उनकी नेशनलिटी है इसके लावा अबूला फंड लिमिटेड मौरिसस बेस है अन्ना लूजिया वन से यहाँ पर दिखाई जा रहा है इसके उनका नाम और यह भी मौरिशस बेस यहां पर यह जो फंड हाऊस है जिसमें आप देख से तो कि यह भी एलेस्टेयर गुगन भूल की बता रहे है सुजलेंड का कंपनी है इसके लावा एसीया इंवस्मेंट कॉर्परेशन लिमिटेड मौरिशस बेस कंपनी है और यहां पर देख से तो कि कि जो ओनर की बात को यहां पर जैन स्किलिंग मर्जेड लीस है और आप देख से तो कि यह निदर लेंड से है इसके लाव ओपल इंवस्मेंट प्रावेट लिमिटेड और मौरिशस बेस यह भी फंड आउस है और अदेल हसन एमद इसका नाम है यूई की यह देख से तो इ इस शेरों की प्राइस को मैनूपर लिट गया इन कंपनियों के माद्यम से निवेश करके तो यहां पर आप देखें तो इनकी जो प्राइस सी अ और इंटर प्राइश तक चला गया था अगर हम बात करें यहाँ पे अदानी ट्रांस्मिशन की तो 435 के आसवाई श्टॉक था देख सथ जनवरी 2021 में जो हिंडबक की रिपोर्ट के पहले 4238 तक चला गया श्टॉक इसके लाब आदानी ग्रिन अदेजी लिमिटेर की बात करें तो यहाँ पे 1066 की प्राइस थी इसकी 2021 जनवरी में जो यहाँ पे देख सकते हो की बढ़के 3048 तक चला गया श्टॉक इसके लाब आदानी टोटल गैस की बात के तो 377 के आश्ट पाइस थी एक जनवरी 2021 की बात के तो वो इससे की आप यहाँ जाच हो रही है और जल्दी इसका फैसला हो जाएगा और से भी अपनी अंतिम पड़ाव में तो जल्दी इसके उपर हमें खबर मिल जाएगी तो अभी उसका वेट करना होगा लेकिन फ्रेंड कोई भी इंवेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनसल एडवाजर से बाड़ावाज ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल परपच के लिए ही बनाए वड़ी पसंद आए तो लाइक से जोगी जोड़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तक ये फ्रेंट